दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। Electrician theory के डेली क्वेश्चंस के साथ हम एक बार फिर उपस्थित हैं। जुड़ जाइए दोस्तों आप सभी, और आज फिर हम इलेक्ट्रॉनिक्स के कुछ क्वेश्चंस आपको सॉल्व करवाएंगे। आपको भी अपना उत्तर देने का मौका मिलेगा, इसलिए तैयार हो जाइए और अपना आंसर भी कमेंट ज़रूर करें। अपना स्कोर चेक ज़रूर करें, अपनी तैयारी का पता ज़रूर करें कि आपकी तैयारी कैसी है, क्योंकि UPPCL का एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है। इसलिए यदि आज ही एग्ज़ाम हो जाए तो आपकी कितनी तैयारी है ये पता आप ज़रूर करें। सभी क्वेश्चन का आंसर लास्ट तक करें और हमारे साथ लास्ट तक बने रहें। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें, आपसे मेरा निवेदन रहेगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। इन टेस्ट की pdf हम आपको वहीं प्रोवाइड करवाते हैं। ट्विटर और इंस्टा पर आप हमें फॉलो ज़रूर करें। बहुत जल्दी ट्विटर पर हम, इंस्टा पर हम शॉर्ट वीडियो डालने वाले हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन से। और आज दोस्तों क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों में नहीं लिख पाया तो केवल हिंदी में ही है, ऑप्शन इंग्लिश में है, समझने का प्रयास करें। क्वेश्चन बोल करके मैं आपको दोनों भाषाओं में समझा दूंगा। सवाल नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन सी डिवाइस एम्पलीफायर के विपरीत है? यानी जो एम्पलीफायर वर्क करता है तो निम्न में से वो कौन सी डिवाइस है जो जस्ट अपोजिट वर्क करती है एम्पलीफायर का, एम्पलीफायर के जस्ट विपरीत वर्क करती हो? अटेन्यूएटर, डिवाइडर, मॉड्यूलेटर या मल्टीप्लायर। कर दीजिए फटाफट से आपका अपना आंसर, तब तक मैं आपको एम्पलीफायर के बारे में बता देता हूँ। साथियों एम्पलीफायर एक ऐसी डिवाइस है जो किसी इनपुट के वीक सिग्नल को बढ़ाकर आउटपुट में मजबूत सिग्नल प्रदान करती है। दोस्तों एम्पलीफायर करंट को, वोल्टेज को, पावर को, यहाँ तक कि ये वॉल्यूम यानी ध्वनि को भी बढ़ा करके मजबूत आउटपुट हमें प्रदान करता है। इसका मतलब ये हो गया कि अब हमें उस डिवाइस का चूज करना है जो इनपुट में घटा करके आउटपुट प्रदान करे, यानी इनपुट की अपेक्षा आउटपुट उसको कम करने का प्रयास करे, और ऐसी डिवाइस को दोस्तों अटेन्यूएटर बोलते हैं। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर सही रहेगा। अटेन्यूएट करने का मतलब होता है किसी चीज़ को कम करना या दबाना होता है एक तरह से। जैसे फिल्टर होते हैं ना, तो वो एक तरह से अटेन्यूएट ही करते हैं इनपुट वाले पल्सेशंस को। ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही रहेगा। सेकंड सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि एक ट्रांजिस्टर में अवक्षय परत की संख्या कितनी होती है, डिप्लीशन लेयर कितनी होती है ट्रांजिस्टर में, ये पूछा है।
साथियों, जब ट्रांजिस्टर का नाम कंप्लीट ना बताए ना तो हमेशा ध्यान रखना बीजेटी के बारे में ही पूछा है, यानी पीएनपी एनपीएन जो इस तरह के ट्रांजिस्टर होते हैं उनके बारे में। बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर में आपसे डिप्लीशन रेजिन या डिप्लीशन लेयर की संख्या पूछी है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, ठीक है। कितनी होती है? One two three four five, sorry one two three four, चार ही ऑप्शन है। कर दीजिए फटाफट से आपका कमेंट जो भी आ रहा है। देखो अवक्षय परत जो होती है ना दोस्तों, वो जंक्शन के पास ही बनती है। इसका सीधा सा आंसर होता है कि जितने जंक्शन होते हैं ना उतनी ही डिप्लीशन लेयर होती है। ध्यान रखना, एक तो साधारण परतों के बारे में, यानी सवाल ये होता ना कि बीजीटी में कुल कितनी परतें होती है, तो अलग आंसर बनता। अभी आपसे यहाँ पर अवक्षय परत पूछा जा रहा है जो जंक्शन के दोनों ओर बनती है। तो दो जंक्शन होते हैं जे वन और जे टू, एमीटर बेस और कलेक्टर बेस। तो एक जंक्शन वन के पास बनेगी, दूसरी जंक्शन टू के पास बनेगी, दो परत होती है। हालांकि वैसे बीजेटी में कितनी परतें होती है? तीन होती है, एमीटर बेस और कलेक्टर, इन तीनों की परतें होती है, तीनों की डोपिंग होती है। लेकिन डिप्लीशन रीजन जब पूछी जाए ना तो अवक्षय परत जंक्शन के बारे में ही होता है एक तरह से। ये राजस्थान टेक्निकल हेल्पर में आया था लास्ट टाइम। दोस्तों क्वेश्चन आपको ईजी लगते हैं इसलिए क्योंकि आपकी तैयारी अच्छी है, होते नहीं है वास्तव में क्वेश्चन ईजी, आपकी तैयारी अच्छी है इसलिए आपको ईजी लगता है। तो बने रहिए, देखिए ज़रा सवाल तीसरा है कि आपको डायोड का एक सिंबल दर्शाया है हमने, बताइए वो कौन सा डायोड है। ये सिंबल आपकी स्क्रीन पर रहा, ध्यान से देख लीजिए इस डायोड को। अब ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं, ये है ऑप्शन कि बताइए ये डायोड कौन सा है। वेरेक्टर डायोड है, टनल डायोड है, जिनर डायोड है कि शॉटकी डायोड है। अच्छा क्वेश्चन है भाई, उम्मीद करता हूँ सभी का सही आएगा। एक बार और देख लीजिए, डायोड ये रहा आपकी स्क्रीन पर। देखो टी की आकृति में मुड़ा हुआ है ना, कोई झंझट नहीं रखना है, टनल डायोड है। जिनर डायोड में जेड की आकृति होती है, वेरेक्टर डायोड में कैपेसिटर की आकृति होती है और शॉटकी डायोड में बीच में एक खाली जगह मिलती है आपको देखने को, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला सवाल है थायरिस्टर में कितनी परतें होती है। देखिए दोस्तों एस सी आर और ट्राइक जो है ना, ये थायरिस्टर के ही एग्जाम्पल है। पहले थायरिस्टर होता था, आजकल एस सी आर आ गया तो थायरिस्टर का यूज बंद हो गया। हालांकि अब तो और भी डिवाइसेज आ चुकी है जो उनका भी सुधरा हुआ रूप है। चलिए बताइए, अब देखो यहाँ पर लेयर पूछ रहा है, वो डिप्लीशन लेयर नहीं पूछ रहा है ना, ठीक है। तो थायरिस्टर में चार परतें होती है, आपका डी ऑप्शन सही रहेगा। एस सी आर में भी चार परतें ही होती है, एक बात है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि कौन से डायोड रिवर्स ब्रेकडाउन में ऑपरेट होते हैं।
पीएन डायोड, एलईडी यानी light emitting diode, avalanche diode या रेक्टिफायर डायोड। दोस्तों डायोड के ब्रेकडाउन दो तरह के होते हैं, एक फॉरवर्ड ब्रेकडाउन, दूसरा रिवर्स ब्रेकडाउन। फॉरवर्ड ब्रेकडाउन जो होता है वो तो उसकी डोपिंग लेयर के अकॉर्डिंग होता है और सिलिकॉन जर्मेनियम पर डिपेंडेड होता है। जैसे एक साधारण पीएन डायोड की हम बात करें तो सिलिकॉन का 0.7 और जर्मेनियम डायोड का 0.1 से 0.3 वोल्ट के आसपास ब्रेकडाउन होता है, फॉरवर्ड में हो जाता है, है ना। लेकिन जब डायोड को रिवर्स की ओर हम लेकर जाते हैं तो रिवर्स बायस में डायोड के दो तरह के ब्रेकडाउन आते हैं। एक ऐसा ब्रेकडाउन जो निश्चित वोल्टेज पर होता है, जिसकी वोल्टेज पहले से तय हो, दोस्तों इसको जिनर ब्रेकडाउन बोलते हैं। लेकिन एक ऐसी वोल्टेज पर होता है जो पूर्व निर्धारित नहीं होती है, पूर्व निश्चित नहीं होती है, वो कितने ही वोल्ट पर हो सकता है। हो सकता है कि वो पाँच वोल्ट पर ब्रेकडाउन हो जाए, हो सकता है वो तीस वोल्ट पर जाकर ब्रेकडाउन हो। ऐसे ब्रेकडाउन को एवलांचे ब्रेकडाउन बोलते हैं। वैसे याद रखें, रिवर्स में ब्रेकडाउन डायोड के दो तरह के होते हैं, जिनर ब्रेकडाउन, एवलांचे ब्रेकडाउन। इस तरह के क्वेश्चन मैंने पहले करवाए हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स की काफ़ी क्लासेज दोस्तों हो चुकी है, प्लेलिस्ट में जाकर आप देखें। लेकिन जो बची हुई क्लासेज है तो बहुत जल्दी वो भी पूरी आपको करवा दी जाएगी, है ना। काफ़ी सारे भाई जुड़े हुए हैं, सभी से निवेदन एक बार फिर करूंगा, प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, निम्न में से कौन सा एक इन्वर्टर है? दोस्तों एक तो इन्वर्टर गेट के बारे में सवाल आता है तो वो तो होता है नोट गेट, ठीक है। हिंदी में इसको बोलते हैं व्युत्पन्न, ठीक है। व्युत्पन्न समझ गए होंगे ना। व्युत्पन्न का मतलब होता है राशि का जस्ट विपरीत आउटपुट देना। दूसरी भाषा में बोलूं, 180 डिग्री के बाद आउटपुट देना। अब तो आंसर आएगा आप सभी का common base, common collector, common emitter या फिर ऑपरेशनल एम्पलीफायर। किसको इन्वर्टर बोलेंगे सब जानते हैं। कॉमन एमिटर जो होता है ना, इसमें इनपुट और आउटपुट 180 डिग्री पर है, जबकि कॉमन बेस और कॉमन कलेक्टर में जीरो जीरो का फेज अंतर है। इसलिए इन्वर्टर जो है वो कॉमन एमिटर ही आएगा। सी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि फ्री इलेक्ट्रॉन कहाँ स्थित रहते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं ना। देखो दोस्तों, इलेक्ट्रॉन होते हैं दो तरह के, एक को बोलते हैं संयोजी इलेक्ट्रॉन, दूसरे को बोलते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन, यानी वैलेंसी इलेक्ट्रॉन और फ्री इलेक्ट्रॉन। संयोजी इलेक्ट्रॉन का काम होता है सहसंयोजी बंध बनाना, मुक्त इलेक्ट्रॉनों का काम होता है धारा चालन करना। यानी जहां मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं करंट का चालन वहीं से आता है, इसलिए ये चालन बैंड में होते हैं, कंडक्शन बैंड में होते हैं। आपका आंसर डी रहेगा। डी ऑप्शन आप में से जिसका ही है बिल्कुल सही है। और सवाल आठवां आपकी स्क्रीन पर जो कि फ्लिप फ्लॉप से संबंधित है।
सवाल पूछा गया है कि फ्लिप फ्लॉप या लेच एक ऐसा सर्किट है जिसमें स्टेबल स्टेट होती है, यानी फ्लिप फ्लॉप में कितनी स्थिर अवस्था होती है, कितनी स्टेट, स्टेबल स्टेट होती है। बड़ा सिंपल है भाई, जिसको इस नाम का अर्थ पता है ना वही इसका आंसर कर पाएगा। देखिए ये एक ऐसा सर्किट है जो या तो फ्लिप करेगा नहीं तो फ्लॉप हो जाएगा, समझ गए? यानी ये क्या करता है, या तो फ्लिप या फ्लॉप, मतलब या तो आउटपुट देगा या आउटपुट नहीं देगा, सीधी सी बात है। इसलिए इसमें दो स्टेट होती है, दो अवस्था होती है और दो में से किसी एक अवस्था में ये प्रचालित होता है, इसी को फ्लिप फ्लॉप बोलते हैं। बी उत्तर अपना सही रहेगा। कंप्लीट थ्योरी की क्लास इस पर अभी नहीं हुई है, बहुत जल्दी इसके फ्लिप फ्लॉप का आपको टॉपिक जरूर करवाएंगे। इसरो में इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। अगला सवाल, कौन सी कपलिंग फ्रीक्वेंसी रिएक्शन के साथ न्यूनतम डिस्टोर्शन देगी? मिनिमम डिस्टोर्शन किस कपलिंग में मिलता है? फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग, जैसे audio frequency, radio frequency, amplifier होते हैं ना, तो इनमें होती है कपलिंग। दोस्तों किस कपलिंग में हमें सबसे कम डिस्टोर्शन यानी विकृति मिलती है? तो भाई नाम से ही पता लग रहा है डायरेक्ट कपलिंग हो, बीच में किसी का कोई झंझट नहीं हो तो वहीं कम होगा ना डिस्टोर्शन। बीच में कोई नहीं होगा मीडिएटर तो भी तो व्यवधान कम होंगे ना, डायरेक्ट कपल्ड आएगा। ए उत्तर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। आप अपने ऑप्शन को मिलान कर सकते हैं। सवाल टेंथ आपकी स्क्रीन पर, सेलेनियम किस प्रकार का सेमीकंडक्टर है, किस प्रकार का अर्धचालक है? इंट्रिंसिक, एक्सट्रिंसिक, पी टाइप और एन टाइप। चलिए ज़रा आप उत्तर कीजिए, तब तक मैं आपको इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक बता देता हूँ। दोस्तों इंट्रिंसिक होते हैं शुद्ध सेमीकंडक्टर यानी प्योर सेमीकंडक्टर, जैसे सिलिकॉन, जर्मेनियम, जो अपनी शुद्ध अवस्था में मिलते हैं और इनकी चालकता होती है कम। इसलिए हम क्या करते हैं, इनमें अशुद्धियाँ मिलाते हैं, इम्प्योरिटी मिलाते हैं। इस प्रोसेस को डोपिंग कहते हैं। इम्प्योरिटी मिलाने के बाद जो नया पदार्थ हमें प्राप्त होता है उसको एक्सट्रिंसिक मटेरियल कहते हैं और इंट्रिंसिक की अपेक्षा इस एक्सट्रिंसिक की चालकता अधिक होती है। इस डोपिंग प्रक्रिया के तहत नए पदार्थ जो हमें मिलते हैं उनमें से एक का नाम पी, दूसरे का नाम एन है। इसका मतलब पी टाइप और एन टाइप तो एक्सट्रिंसिक ही हो गए ना, तो सेलेनियम इंट्रिंसिक मटेरियल है। ए उत्तर आपका यहाँ पर सही रहेगा। जैसे सिलिकॉन है, जैसे जर्मेनियम है, वैसा ही सेलेनियम है।
ए उत्तर आपका यहाँ पर सही है। अगला सवाल चलिए आपकी स्क्रीन पर, अनडैम्प्ड ऑसिलेशन का आयाम। दोस्तों ऑसिलेशन के लिए बरकासन क्राइटेरिया बताया था, शायद आप सभी को याद होगा। बरकासन ने ये कहा था कि कंटिन्यूज ऑसिलेशन के लिए लूप गेन का मान इकाई होना चाहिए, मतलब लूप गेन इकाई होनी चाहिए, इकाई से कम हो सकती है, इकाई से अधिक हो सकती है। तो तीन तरह के ऑसिलेशन फिर हमें प्राप्त होंगे। फिर कौन कौन से? एक ऑसिलेशन को बोलते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन, दूसरे को बोलते हैं अनडैम्प्ड ऑसिलेशन और तीसरे को बोलते हैं ग्रोबिंग ऑसिलेशन। इस अनडैम्प्ड का ही दूसरा नाम सस्टेन ऑसिलेशन है और सस्टेन का मतलब होता है एक जगह रुका हुआ या स्थिर या कांस्टेंट। जब लूप गेन का मान इकाई होता है तो अनडैम्प्ड यानी सस्टेन ऑसिलेशन प्राप्त होता है, जिसका आयाम समय के साथ नहीं बदलता है, वो हमेशा स्थिर रहता है। ठीक है, अगला आपका सवाल है, डायक किस टर्मिनल है, कितने टर्मिनल वाली डिवाइस है? ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, राजस्थान टेक्निकल हेल्पर में आया था इसलिए मैंने सोचा कि आपसे भी पूछ लिया जाए, पता तो लगे किस किस को याद है डायक में कितने टर्मिनल होते हैं। वन टू थ्री फोर कर दीजिए अपना कमेंट फटाफट से, उम्मीद है सबको आता ही होगा। डायक में दो ही टर्मिनल होते हैं, गेट टर्मिनल नहीं होता। डायक और ट्रायक की संरचना में इतना ही फर्क आप समझ लीजिए। दोनों टर्मिनलों को बोलते हैं एनोड वन और एनोड टू, या फिर मेन टर्मिनल वन और मेन टर्मिनल टू, क्योंकि ये किसी भी साइड से संचालन कर सकता है। द्विदिशीय युक्ति है, ट्रायक भी द्विदिशीय है, बाईलेटरल है, बाई डायरेक्शनल, और ये भी बाई डायरेक्शनल है। फर्क इतना सा है कि उसमें गेट नाम का सिरा होता है, इसमें नहीं होता। अगला सवाल, आईजीबीटी किस प्रकार की डिवाइस है? ये भी अच्छा सवाल है साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से रिप्लाई करने का प्रयास करें। Insulated gate field effect transistor पूरा नाम होता है। साधारण जे एफ ई टी से ये इस प्रकार भिन्न होती है कि इसका जो गेट, एफ ई टी में तीन सिरे होते हैं ना, गेट और ड्रेन और सोर्स, तो इसका जो गेट सिरा होता है वो सिलिकॉन के द्वारा इंसुलेटेड किया हुआ होता है और इस डिवाइस को स्क्वायर लॉ डिवाइस बोलते हैं, यानी वर्ग नियम पर यह आधारित है दोस्तों। बी उत्तर यहाँ पर आपका सही रहेगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि एक थायरिस्टर बंद हो जाता है जब एनोड करंट का मान से नीचे चला जाएगा। होल्डिंग करंट से, फॉरवर्ड करंट से, रिवर्स करंट से या फिर लेचिंग करंट से। दोस्तों लेचिंग धारा वो होती है जो होल्डिंग करंट से भी ऊपर की हो, जिसमें वो नॉर्मली चल रहा होता है, लेकिन करंट लेचिंग से भी नीचे आकर के यदि होल्डिंग तक सीमित रहती है तो एक थायरिस्टर ऑन कंडीशन में बना रहता है, लेकिन यदि होल्डिंग कंडीशन से भी नीचे चला गया तो थायरिस्टर ब्लॉक ऑफ पोजीशन कहलाती है उसकी, और वो बंद हो जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर आपका सही रहेगा। जिनका भी उत्तर आया है बिल्कुल सही उत्तर ए है यहाँ पर।
अगला सवाल, ट्रांजिस्टर की अल्फा और बीटा में क्या संबंध होता है? डायग्राम दिखा देता हूँ आपकी स्क्रीन पर, जिसमें ए बी सी डी चार ऑप्शन है और आई थिंक सभी को दिखाई दे रहा होगा अल्फा और बीटा में क्या संबंध होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका न्यूमेरिकल आता है, याद रखें बहुत अच्छे से, ठीक है। देखो दो होते हैं, कोई भी संबंध आप दे सकते हो। एक तो सी ऑप्शन है अपना कि अल्फा बराबर बीटा बटे वन प्लस बीटा, लेकिन दूसरा भी आप दे सकते हो, अभी तो सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। दूसरा आप ये दे सकते हो कि बीटा बराबर अल्फा बटे वन माइनस अल्फा, ये भी होता है। तो इन दोनों में से जो भी आपको मिल जाए पेपर में कर देना, इंपॉर्टेंट बहुत है, अच्छे से इसको याद रखना। न्यूमेरिकल इसका इलेक्ट्रिशियन एग्जाम में काफ़ी बार आ चुका है दोस्तों। बस साथियों यही थे आज के पंद्रह क्वेश्चन। क्वेश्चन पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, वहाँ से pdf आपको मिल जाएगी। ट्विटर इंस्टा पे फॉलो ज़रूर करें। दोस्तों को जितना हो सकता है प्लीज़ आप चैनल को शेयर कीजिए। बहुत धन्यवाद सभी का।